हलो दोस्तो वेलकम वेक टू माई चैनल आज मैं फिर से आ गई हूँ आप लोगों के लिए बहुत ही कम तेल में बनने वाला नास्ता वो भी सिर्फ एक चीज से बन कर तैयार हो जाएगा और बहुत जादा प्रोटीन से भरपूर है जो लोग वेट लॉस कर रहे हैं उनके लि फुल हो जाएगा तो चलिए आजाएए फटा फट से देखने के लिए उसके लिए मैंने ले लिये साबुत हरी मूं की डाल जिसको मैंने रात में बिगो कर रख दिया था और बहुत अच्छे से हमारी जो मूं की डाल है अच्छे से गल गई है तो मैंने ले लिया एक ग्रै और हरी मिर्ची आप इसके उपर थोड़ी सी डाल डाल के भड़िया सा पेस्ट हम बना कर तयार कर लेंगे मिर्ची आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम जादा तीखे पन के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं तो जो पहले बार में जो हमने पीसा वो बहुं good अच्छी से पीस गया है अब हम second बार में पीस रहे हैं तो अब हम इसमें add करेंगे दही जो पोह जाना खंटा भी नहीं होना चाहिए और सिंपल भी नहीं होना चाहिए तो थोड़ा सा दही डाल के और second batch भी हम अच्छे से पीस लेंगे सारी डाल को हम अच्छे से mix कर लेंगे अब इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच भर के बेशन और एक चम्मच भर के सूजी इन दोनों को मिलाने से क्या होगा कि जो चीज हम बना रहे हैं वो बहुत अच्छे से टेस्ट में आ जाएगे थोड़ा सा ओयल एक चम्मच मैंने इसमें एड़ कर दिया है और अब इसमें एड़ कर दूँगी टेस्ट की अकॉर्डिंग नमक अगर आप चाहें बेशन और सूजी को इसकिप भी कर सकते हैं लेकिन डाल देंगे तो बहुत अच्छा टेक्स्टर आएगा और इनको अच्छे से डाल में मिक्स कर देना है जब जैसे ही सूजी और दाल अच्छे से मिक्स हो जाएगी तो इसको रख देंगे हम 5-6 मिनट के बाद जैसे हमने डाल को फोला तो जो सूजी है वो बहुत अच्छे से फूल गई है यह है आदा चम्मच बेकिंग सोडा और बिल्कुल जरासा इनो तो मैंने दोनों को मिक्स कर लिया है आप चाहें तो दोनों मेंसे कोई एक चीज ले सकते हैं जो आपके पास एविलेवल ह तो थोड़ा सा पानी डाल के और एक ही डारेक्शन में डाल को हमने फेंटना है बिल्कुल जरासी देर के लिए दो मिनट के लिए और इसमें बबल उठने लगे है तो जब आप इस प्रोसेस को करें उसके तुरंत बाद ही इसको बनाने के लिए रख दें इसको पहले से डा के नहीं रखना है इनो और वेकिंग सोडा को तो अब मैंने ले लिया है एक केक तिन उसको और अच्छे से ग्रीस कर लिया है और जो बैटर हमने बना के रखा था वो इसमें पूरा ही मैं एड कर दूंगी और आप देखिएगा कि कितना मजेदार नास्ता बनकर तयार होगा वो भी कम समगरी के साथ कम समय में और बहुत जादा है ली तो जो दालती उसको मैंने टेप टेप करके नीचे कर दिया है और कस्मीरी लाल मिर्चिस के उपर एड कर रही हूँ और मैंने कढ़ाई में पानी वलनी के लिए रख दिया था और इस तरह का एक स्टेंड रख दि थोड़ा थोड़ा सा जो दाल है वो लग रही है तो इसको फिर से डखके रख देंगे 10 मिनट के लिए तो जो हमारा ढोकला है वो 20 मिनट में बनकर तयार हो जाता है तो देखिए चाकू हमारा एकदम क्लीन आ जाएगा अपकी बार तो हमारा जो ढोकला है वो बहुत तड़के की कर लेते हैं तैयारी तो मैंने ले लिया है एक तड़का पैन और इसमें डाल दिया है ओल थोड़ी सी राई डाल देंगे थोड़ी सी इसमें वाइट तिल एड़ कर देंगे तिल से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है और आप इसमें हम एड़ कर देंगे हर को दोदी ना डाले है कि इसमें चीनि डाले कि बीचाम कर देंगे पानी जिससे इसका जो हम तड़ के तड़ी सी चीनि डाले कर देंगे पानी जिससे इसका जो हम तलका तौयर हो जाएगा तो तलका हमारा त elli से टड़ facts account कर देंगे लिए तो तो husband Lord we two are we to start our Girish Li अड這邊 बना रहे हैं और स्टीम्ड केक की तरह बन गई है और बहुत आसानी से निकल जाता है टैप टैप करके ये देखिए लग रहा है मजे-दार दिखने में असा लग रहा हा है कि जैसे कि हमने मुंग-डाल की यह बनाई है बहुत ही स्पोंजी बना है आपको मैं दिखा रही हूँ ये देखिए और इसको देखने में ये बहुत सुद्धा लग रहा है उठाने से ही आपको समझ में आ रहा होगा कि कितना स्पोंजी बना है तो जो तड़का हमने तयार किया था वो हमने सारा इसकी उपर डाल दिया है और चाकू से मैंने इसको बिलकुल केक की तरह कट कर दिया है मैंने तड़का डालने की वीडियो भी शूट की थी पता नहीं कहां डिलीट हो गई तो अब मैंने इसको इस तरीके से सालू कर रही हूँ जैसे कि ये केक हो और जिसके बच्चों को खिलाना है तो आप इसी तरीके से नए नए से बना कर खाना बनाईए खिलाईए खुद भी खाईए हैल्दी रहिए हैल्दी खाईए अगर वीडियो पसंद आई हो लाइक करना चैनल पर नए है तो सबस्कारब